नमस्कार दोस्तों, मैं uday lad फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी के चहेते चैनल indian murgi palan में। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। तो दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है murgipalan का और दुनिया की सबसे अच्छी खासी ब्रीड है दोस्तों देसी मुर्गी। देसी मुर्गी का अंडा हो, देसी मुर्गी का चिकन हो दोस्तों, या देसी मुर्गी के चूजो हो, चूजे हो, इन सभी को मार्केट में बहुत ज्यादा डिमांड है दोस्तों। लेकिन आज तक हम क्या देखते थे दोस्तों कि देसी मुर्गी में करियर नहीं बन सकता था। लेकिन दोस्तों मेरा इतना ही कहना है कि बेरोजगार युवा से और नौजवानों से कि आप जब मार्केट में जाते हो तो मार्केट में आप सिर्फ 200-300 की होने वाली दिन की कमाई के लिए दोस्तों 10 से लेके 12 घंटे तक काम करते हो। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आप desimurgipallan के व्यवसाय का चुनाव अगर करते हो तो आपकी बेरोजगारी तो 100% दोस्तों जाएगी, लेकिन यह बेरोजगारी जाते हुए साथ में 2 या 3 अलग से लोगों को रोजगार भी दे सकती है। इस तहत दोस्तों आज हम देखने वाले हैं कि murgipallan में आज तक आपने देखा कि अंडे बेचने से मुनाफा होता है, चूजे बेचने से मुनाफा होता है। दोस्तों क्या आपको पता है कि मुर्गियों का जो चिकन होता है उसको बेचकर भी आप लाखों का मुनाफा प्राप्त कर सकते हो। हाँ दोस्तों, आप अगर सोचेंगे तो आप 100% इसमें खुद का ब्रांड भी बना सकते हो दोस्तों। नाम बना, बनाने तक आपने अगर मेहनत की दोस्तों तो आगे सिर्फ आपको कमाना है। क्रेडिबिलिटी मार्केट का सबसे बड़ा रूल है दोस्तों। इसके तहत आज देखेंगे दोस्तों कि आप किस तरह से सिर्फ 200 देसी मुर्गियां, साथ में 30 देसी मुर्गे और आपके साथ वहां पर अगर मेहनत हो और बहुत कम जगह भी हो दोस्तों तो 100% आप हर माह लाखों का मुनाफा भी प्राप्त कर सकते हो। इसलिए दोस्तों आज की यह संकल्पना, यह कंसेप्ट मेरे हर बेरोजगार युवा के लिए, बेरोजगार नौजवान के लिए लाइफ चेंजिंग तो होने वाली है दोस्तों, लेकिन साथ में भारतवर्ष के नक्शे कदम में यह कंसेप्ट दोस्तों अगर आखिर तक उस व्यक्ति तक जाएगी दोस्तों तो 100% में भारत का आने वाला समय और भारत की बेरोजगारी की दर दोस्तों घटेगी और 100% भारत का युवा दोस्तों भारतवर्ष को आगे बढ़ता हुआ देखेगा और आगे लेकर जाएगा। तो इसके लिए दोस्तों यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखिए, देखने के बाद 100% आपको पसंद आएगा। इसलिए इस वीडियो को इसी समय लाइक कर दीजिए, ज्यादा से ज्यादा किसान भाइयों के पास यह वीडियो पहुंचाने के लिए आप शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए वीडियो की लिंक शेयर कर दीजिए, ताकि यह लिंक दोस्तों भारतवर्ष के हर नागरिक के पास जाएंगी और जाएगी दोस्तों तो भारतवर्ष का हर नौजवान इसको देख के लालायित होगा व्यवसाय करने के लिए दोस्तों, और यही उत्साह दोस्तों भारतवर्ष को जरूर आगे बढ़ाएगा।
साथ ही में दोस्तों आपका सब्सक्राइब रहा होगा तो वीडियो की दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखने वाले लाल निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में एक घंटे आएंगे, उस घंटे को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को अगर आप ऑन करेंगे तो आपको आने वाला हर वीडियो देखने को मिल सकता है और मिलने वाला वीडियो 100% दोस्तों आपके ज्ञान में वृद्धि करेगा और बढ़ने वाला ज्ञान दोस्तों आखिर में कहता हूं भारतवर्ष को आगे बढ़ाएगा। और यही तो मेरी चाह और रहा है दोस्तों, मंजिल तक पहुंचना है तो ये जो दोस्तों अवसर है इनको आपको चुनना होगा और अवसरों को लेकर ही आगे बढ़ना होगा। कोई समस्या, दिक्कत, तकलीफ, आपत्ति, संकट आपके सामने आए तो 100% बेफिक्री से आप मुझ तक आपकी कमेंट्स के द्वारा सवाल पूछे, आपके हर सवाल का जवाब अगले वीडियो के साथ दिया जाएगा। और जो अगला वीडियो है दोस्तों उसमें सॉल्यूशन तो आएगा, लेकिन अगला वीडियो देखने के लिए कृपया आपसे फिर एक बार विनती है कि सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन पे बेल को ऑल कर लीजिए ताकि आपको एक से बढ़िया एक वीडियो मिलते रहेंगे दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, murgipallan में आज तक अंडे बेचे, चूजे बेचे, लेकिन क्या चिकन का वहां पर जो तैयार करना और बेचना यह भी आपको लाखों का मुनाफा दे सकता है। हाँ दोस्तों, मीट पर्पस के लिए अगर आप मुर्गी को संभालते हैं तो दुनिया की सबसे बेहतरीन मुर्गी है दोस्तों, वहां पर सोचिए देसी मुर्गी, क्योंकि देसी मुर्गी के चिकन का टेस्ट बहुत बढ़िया होता है। देसी मुर्गी का चिकन हेल्थ कॉन्शियसनेस यानी जिनकी आरोग्य की जागरूकता बढ़ चुकी है, ऐसे मेरे भारतवर्ष के हर नागरिक के लिए बहुत ज्यादा लाभदायक है दोस्तों। और साथ ही में दोस्तों desimurgipalan का व्यवसाय करने से पहले सोचिए कि जिसमें मेडिसिन के गुण विशेषता है, जिसमें वहां पर स्वादिष्टता है और साथ ही में जिसमें मार्केट में बहुत ज्यादा डिमांड है, ऐसी मुर्गियों के ब्रीड का चुनाव करके क्या आगे बढ़ना गलत है? अगर गलत है दोस्तों तो अभी के अभी इस वीडियो को छोड़ दीजिए और आप आपका व्यवसाय करने के लिए स्वतंत्र हो दोस्तों। लेकिन जो यह वीडियो आखिर तक देखेगा दोस्तों, खुद का नसीब तो बदलेगा, लेकिन भारतवर्ष का फ्यूचर भी वहां पर खुद के जो है दोस्तों स्वर्ण अक्षरों से लिख देगा। इसलिए देखिए दोस्तों, करना क्या है, करना कैसे है, करना कब है और क्या करने से क्या लाभ होगा कि जिससे मेरा भारतवर्ष भी आगे बढ़ेगा और आपकी तो कमाई होती रहेगी दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, आपको इतना ही करना है कि 10 बाय 10 की जगह चुननी है। उस जगह में दोस्तों आपको दरवाजा छोड़कर जो साइड बचती है दोस्तों वहां पर 2 फीट, 4 फीट, 6 फीट, 8 फीट कर ऊंचाई पर आपको आड़ा पाइप डाल देना है। यह पाइप स्क्वायर यानी चौकोना चौकोनी होना चाहिए दोस्तों। और इस पाइप पे दोस्तों आपको मुर्गियां बैठते हुए देखेंगे। मैंने इसका पिछला वीडियो दिया है दोस्तों कि आसानी से 300 से लेकर 350 मुर्गियां इसमें बैठ सकती है।
लेकिन हमें इतनी संभालनी ही नहीं है दोस्तों, हमें तो सिर्फ 200 देसी मुर्गियां और साथ में 30 देसी मुर्गे, इतनी जगह उसके लिए पर्याप्त है। चलो हमने देसी मुर्गियां लाई, हमने देसी मुर्गे लाए और उनके लिए 6000 स्क्वायर फीट का वहां पर जो है दोस्तों फ्री कॉस्ट का फीड मिल सके, इसलिए सहजन का पौधा, अमरूद का पौधा और अनेकों पौधे लगा दिए कि जिससे छांव मिलेगी, फीड मिलेगा, आरोग्य के लिए वहां पर जो कुछ अवेलेबल चाहिए वह हर विटामिन मिलेगा और दोस्तों हमारा एक्स्ट्रा मुनाफा होगा, वह अलग बात। अभी इतना करने के बाद दोस्तों अलग से कुछ शेड की बनावट लगेगी, वह मैं आपको चलते चलते समझाता रहूंगा। देखिए दोस्तों यहां पर 200 देसी मुर्गियां संभाल ली, तो 200 देसी मुर्गियां संभालने के बाद आपको पता होगा दोस्तों औसतन 100 देसी मुर्गियां हर दिन दोस्तों 45 के करीब करीब अंडों का प्रोडक्शन हमें देती है। यह अंडों का प्रोडक्शन 200 के हिसाब से दोस्तों कैलकुलेट कर ले तो लगभग हमें हर दिन 90 अंडे मिलेंगे दोस्तों। इन 90 अंडों की अगर बात करेंगे दोस्तों तो माह के पीछे 30 दिनों में दोस्तों आपको लगभग 2700 अंडे मिलेंगे दोस्तों। फिर आपको नायाब वहां पर कंसेप्ट अपनानी है, इनक्यूबेटर का इस्तेमाल करना है दोस्तों। और इसमें से 100-200 जो कुछ खराब अंडे हैं, छोटे अंडे हैं, सफेद अंडे हैं, जो अंडे इनक्यूबेटर में रखने के लिए, रखरखाव के लिए अच्छे नहीं, उन अंडों को अगर आप बाहर निकाल देंगे तो लगभग 2500 अंडे आपके पास बहुत सही सलामत मिलेंगे। इन 2500 अंडों को आपको वहां पर इंक्यूबेटर में डालना है दोस्तों। बारी बारी से चार पांच चार पांच दिनों के बाद आप 200 200 300 300 अंडे डाल दोगे तो इसके बाद दोस्तों हर माह में आपके 2500 अंडे अगर इंक्यूबेटर में जाएंगे दोस्तों तो उससे आपको देखिए तकरीबन 80% का रिजल्ट अगर सही सलामत आप सभी प्रोसेस करते हो तो मिलेगा और 2000 चूजे निकल जाएंगे दोस्तों। लेकिन यह सभी चूजे क्या बड़े होने तक टिकेंगे? 100% नहीं, कुछ पे बीमारी आएंगी और या कुछ को वहां पर दोस्तों बीमारी या टीकाकरण करने के बावजूद वहां पर कुछ बर्ड्स के जो चूजे दोस्तों मर सकते हैं। अगर इसके 15% का भी रेशो पकड़ ले दोस्तों तो लगभग 1700 वहां पर चूजे जो कि मुर्गी या मुर्गे बनने के लिए तैयार हो जाएंगे वह तो हमारे पास हो जाएंगे दोस्तों। लेकिन इन 1700 की अगर बात करोगे दोस्तों आप तो 1700 आप हर माह में तैयार कर रहे हैं, लेकिन 6 महीने के बाद 2000 में से 300 भी मर गए तो 1700 बच रहे दोस्तों बेचने के वास्ते। 6 महीने तक आपको पहले कुछ भी इनकम नहीं मिलेगी दोस्तों। लेकिन सोचिए कि अगर हम कौन सा भी व्यवसाय करते हैं तो उसको सेटल होने के लिए कुछ तो समय लगेगा दोस्तों। फ्यूचर तो ब्राइट है, फ्यूचर तो दिख रहा है, लेकिन आखिर में असल आमदनी आने के लिए 6 महीने का आपको वेट करना पड़ेगा। जब पहली बैच 6 महीने की हो जाएगी दोस्तों तब आपके पास 1700 मुर्गी प्लस मुर्गे बेचने के लिए वहां पर दोस्तों मौजूद होंगे। हाँ, कभी यहां पर आप मुर्गी कितनी, मुर्गे क-, कितने इसमें दोस्तों संभ्रम में रहोगे, लेकिन दोस्तों एक बात सोचिए कि इसमें कम मुर्गी मिले या ज्यादा मुर्गी मिले या कम ज्यादा कुछ भी हो गया तो 1700 अगर यूनिट आपको बेचने के लिए है तो मुर्गी को मिलने वाला रेट 400 के करीब करीब, मुर्गों को मिलने वाला रेट 500, 600, 700 तक मिलता है। यानी औसतन आपकी मुर्गी हो मुर्गा हो 500 के करीब करीब आप बेच सकते हैं। हाँ, कम अगर थोड़ा रेट मिलता है तो थोड़ा मुनाफा घटेगा, ज्यादा मिलता है तो दोस्तों बढ़ेगा।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर दूसरी बात की अभी यहाँ पर सबसे बड़ी बात है कि चलो 1700 को बेचने का सोचा 500 के हिसाब से, तो दोस्तों आपके सामने आपके हाथ में दोस्तों एक महीने के पीछे आठ लाख पचास हजार की राशि इकट्ठा हो रही है दोस्तों। आठ लाख पचास हजार के इस राशि की अगर बात करेंगे दोस्तों तो फीड का खर्चा दो लाख छोड़ दिया, पचास हजार का मेडिसिन ट्रांसपोर्ट व दूसरा कोई खर्चा छोड़ दिया दोस्तों, तो वहां पर आराम से छह लाख की राशि तो बचेंगी दोस्तों। छह लाख का मुनाफा हर माह मिलेगा। हाँ, इसके लिए आपको दो अलग से शेड बनाने पड़ेंगे, तो वहां पर चार चार फीट के कंपार्टमेंट भी बनाने पड़ेंगे दोस्तों, कि जिसमें आप पहले एक महीने के लिए ब्रूडिंग का स्पेस करेंगे, उसके बाद दो महीने के बर्ड्स अलग से रखेंगे। इतना सब करने के बाद दोस्तों आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। शुरुआत थोड़ी वहां पर दोस्तों आपको मेहनत करनी पड़ेगी। शुरुआत में आपका जो है बुद्धि चातुर्य, इसकी भी क्षमता का वहां पर टोटली आपको देखना पड़ेगा। लेकिन बारीक बारीक जानकारी जब आप इसमें सफलता के सोचेंगे दोस्तों, यही बारीक जानकारी आपके लिए बहुत सहायभूत होगी। और वैसे भी आपका इंडियन मुर्गी पालन यह चहीता चैनल तो आपकी सहायता में सदैव तैयार है दोस्तों। तो देखिए, आपने शेड तैयार कर लिया, आपने फ्री रेंज में खाना भी एडजस्ट कर लिया दोस्तों, तो भी आप कितना भी खर्चा करोगे तो यह सत्रह सौ की बैच अगर हर माह बेचने के लिए छह महीने बाद आती है तो दोस्तों आपका मुनाफा छह लाख से कम हो ही नहीं सकता। लेकिन देखिए, अगर वहां पर पाठ्यर्थी और दूसरी बात अध्यापक, यानी अध्यापक आपको सिखा रहा है और उस क्लास में अगर सौ छात्र है तो क्या सबको सही तरह से समझ में आता है क्या सभी? नहीं दोस्तों, कोई वहां पर समझ के अस्सी प्रतिशत समझेगा, कोई नब्बे प्रतिशत, यानी कि इतना फार्म डालकर भी हर मुर्गी पालक भाई वहां पर जो है दोस्तों उतना ही मुनाफा नहीं प्राप्त कर सकेगा। जिसकी मेहनत अच्छी, मैनेजमेंट अच्छी, जिसका स्किल वहां पर बहुत अच्छा, वो दोस्तों छह क्या दस से लेके बारह लाख भी कमाएगा। और जिसका कैलकुलेशन बिगड़ गया दोस्तों तो वह दो या तीन लाख भी कमाएगा या इससे कम या लॉस में भी खुद का व्यवसाय ला सकता है दोस्तों। बशर्ते आप कितनी मेहनत करते हो, कौन से तरीके से करते हो, कब कर, करते हो दोस्तों, इन सभी बातों को अगर ध्यान में रखोगे तो ही आप सफल मुर्गी पालक बन सकते हो। आज तक आपने अंडे बेचकर लाखों का मुनाफा कमाने का सपना देखा, आपने चूजे बेचकर लाखों का सपना कमाने का वहां पर दोस्तों ठान लिया है। लेकिन ऐसे में एक बार सोच के तो देखिए कि दो सौ मुर्गियां, तीस मुर्गे, दस बाय दस का शेड, छोटे से दो शेड दस बाय दस के अलग से चूजों को संभालने के लिए और छह हजार का वहां पर आगे दोस्तों टोटली फ्री रेंज में वहां पर पालन पोषण करने का फार्म, जिसको कि हाफ पैक कहा जाता है, और उसमें सहजन का अमृत का जो पौधे लगा देंगे दोस्तों, तो आपको दुनिया की कौन सी भी ताकत दोस्तों लाखों का मुनाफा कमाने से रोक नहीं सकती। क्यों? तो murgipaln को मार्केट है दोस्तों। असल में देसी मुर्गी पालन में मीट प्रोडक्शन में बहुत ज्यादा संभावना है। और साथ ही में दोस्तों यहाँ पर जो है गांव देहात रहो या सिटी में रहो, रेट तो मुर्गियों को बहुत अच्छा और मुर्गों को मिलता है दोस्तों। इसलिए सोचिए।
मेरा तो कहना है कि आप अंडों का प्रोडक्शन भी कीजिए, चूजों का और मीट का भी, लेकिन मीट पर्पस भी दोस्तों भारतवर्ष में बहुत ज़्यादा फेमस हो चुका है, क्योंकि देसी मुर्गी के चिकन की गुणवत्ता और दोस्तों हेल्थ कॉन्शियसनेस बढ़ने के कारण जो औषधि गुणधर्म उस चिकन में होते हैं उसके कारण दोस्तों देसी मुर्गी के चिकन को इतनी ज़्यादा डिमांड आ चुकी है कि आप सोच भी नहीं सकते। इसलिए दोस्तों आप सोचिए, आप स्वतंत्रता से निर्णय लीजिए, फैमिली में डिस्कस कीजिए, जितना डिस्कशन ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा दोस्तों आपके लिए सहायभूत होगा। कब तक आप पाँच से लेकर सात हज़ार के लिए दिन रात मेहनत करोगे दोस्तों, दूसरे के लिए आप वहां पर 12-12 घंटे मेहनत करने से ज़्यादा सोचिए कि लाखों का इनकम कमाने का सोर्स कंसेप्ट आज तक आपके पास नहीं थी, लेकिन आज आपको वह मिल गई है। इस कंसेप्ट का इस्तेमाल करके ज़रूर लाखों का इनकम कमा कमा लीजिए दोस्तों। आपको आपके व्यवसाय के लिए बेस्ट ऑफ लक और बहुत बहुत शुभकामनाएं। ऐसे ही और इस तरह से व्यवसाय करते रहिए। साथ ही में कोई दिक्कत आए तो कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त आपके चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन में तो मिलता रहूंगा, लेकिन आपने अभी तक लाइक नहीं किया है दोस्तों, इसलिए लाइक कर दीजिए। शेयर करने के लिए personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Snapchat, इन सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हुए आप वीडियो को शेयर कर दीजिए। रही बात सब्सक्राइब की, तो वीडियो की दाईं तरफ निचली साइड में आने, आने, आने के बाद दोस्तों वहां पर लाल निशान दिखेगा सब्सक्राइब का, उसको टच कर दिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में घंटी आएंगी, उस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दो ताकि आपको आने वाला हर वीडियो देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों ऐसे एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन में मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई एवं मुर्गी पालक भाई का तहे दिल से बहुत बहुत आभार।